हेलो दोस्तों मैं हुसेन और मैं आपको एक सेमसंग का जो नया मॉडल लांच हुआ है सेमसंग गैलेक्सी एट्री 2017 मॉडल है जो कि यह जैनुरी लाश्ट में लांच होने वाला है इंडिया में तो मैं आपको यह बता रहा हूं कि इसमें क्या फीचर हों क्या इसके डिकलेरेशन है प्राइस के अकॉर्डिंग तो आइधिंक यह 15-20,000 के रेंज में यह स्मार्टफोन मिलेगा आपको इंडिया में और यह जैनुरी लाश्ट में इंडिया में मिकना स्टार्ट हो जाएगा तो आईए मैं आपको बता दूं कि देखते हैं कि सैमसंग ने क्या 2017 के मॉडल में क्या नया किया है क्या इसके नए फीचर आए हैं और मैं यह आपको बता दूंगा कि प्राइच के अकॉर्डिंग इसका स्पेसिफिकेशन अच्छा है कि नहीं है तो मैं आपको यह बता दूं कि सबसे पहले मैं आपको यह तो आजकल कि सारे मॉबाइल 4G सब्सक्राइब कर सकते हैं और यह लांच तो जैने बताया आपको कि यह लांच होगा जैनुवरी लाश्ट में होगा तो अब मैं आपको बता दूं इसका डाइमेंशन तो सबसे पहले मैं बता दूं कि यह 4.7 इंच की स्क्रीन है जो भी 2016 मॉडल है तरी उसकी साइज इसके साइज सेम है तो अभी कोई डिफ्रेंस नहीं देखा इसमें और इसका जो डाइमेंशन है वो 5.33 है हाइट इसकी 5.33 इंच है और इसका बीद है 2.61 है जो थीनिंग है 2.31 इंच है मिन 7.9 mm की है और वेट जो है 135 ग्राम है जो की लाइट बेट है और लाइट रहे गई क्यों को यह दो वेरियंट में मिलेगा सिंगल सीम और डूबल सीम में और इसमें एक नया फीचर एक्स्ट्रा एड़ान्स हुआ है जो कि है वाटर रेजिडेंस है डस्ट प्रूफ है यह 30 मिनेट तक आप 1.5 मीटर तक यह वाटर रेजिडेंस सपोर्ट करता है इसमें सूपर है म सेमसंग के सारे मोबाइल में आजकल आ रहे हैं और इसका जो साइज तो बताया मैंने 4.7 इसकी स्क्रीन है इसमें और 67.9 स्क्रीन की जो है बॉड़ी रेचियो है तो ठीक है ज्यादा सार्प नहीं मिलेगा आपको और इसका जो रिजोलूशन है वह आपको 720 से 1280 का मिलेगा जो कि 312 PPI की डेंसिटी में है जो कि इसकी ज्यादा होने से स्कीन की क्वालिटी और प्लस सूपर एमेलोडी स्क्रीन है तो इसकी क्वालिटी अच्छी दीखेगी और इसमें गोरिला ग्लास लगा हुआ है प्रोटेक्शन के लिए जो कि आपको टच ब्रेक होने से डैमेज जोने से बचाएगा और वैस मैं आपको मैं बता दूं कि यह मार्श मेलोग पर रहा है लेटेस्ट इंड्रोइट पर यह एंड्रोइट का तो एक ट्रॉबैक है और इसका चिपसेट जो है एक जिनोस 787 0.0 अक्टा है CPU जो है 1.6 ओक्टा कोर प्रोसेसर जो की 4.7 इंच स्क्रीन है जो की काफी फास्ट चलेगा और कोई प्रॉब्लम नहीं आए कि लैगिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी बट इसमें माली 830 का जो GPU लगा हुआ है इतना ज्यादा अच्छा नहीं है ग्राफिक्स के लिए आप आप मीडियम गेम ग्राफिक्स के खेल सकते हैं उसको खेलेंगे तो थोड़ी प्रॉब्लम आएगी कार्ड अक कार्ड श्लोट की बात करें तो इसमें डेडिकेटेट स्लोट मिलेगा मिन्स इसमें हाइवीड सिम नहीं है दो सीम और एक मेमोरी काड आप इसमें यूज कर सकते हैं बाकि इसमें 16GB इंटर्नल मिलेगा आपको 2GB RAM मिलेगा और मैं कैमरे की बात करूं तो इसमें प्लस मॉइंट है 13MP केमरा आपको मिलेगा 1.9 अपर्चर के साथ और बाकि जो आपको फीचर जो है वो बाकि से मोबाइल की तरह से से केमरा आपको 8MP के लिए जो सेलफी लवर के लिए काफी अच्छा है 1.9 अपर्चर के साथ जिसमें से बाँड एंगल से आप सेलफी ले सकते हैं और मैंकमन जो फीचर है इसमें आप मैं आपको बता दूं कि फिंगर पृंट आपको इसमें मिलेगा एक्ष्ट्रा फिचर यह दिया है फिंगर पृंट इसी से इसकी प्राइज रेंज जो ज्यादा है और इसमें गैरो सेंसर भी बाकि अगर बात करें फास्ट चार्जिंग की तो इसमें कहीं अभी डिकलरेशन नहीं है I think support भी नहीं करता है फास्ट चार्जिंग और इसकी बैटरी जो है 2350 एमेज की बैटरी है ज्योंकि 4.7 इंच स्क्रीन के लिए ठीक है ज्यादा अच्छा भी नहीं है क्योंकि सूपर इसकी एमिलेड है और इसकी रिजूलिशन भी ज्यादा है तो बैटरी ड्रेन फास्ट होगा तो आई थिंग है 2350 एमेज की जो बैटरी है वो वन डेच चलेगी मॉडरेट यूज में हैवी यूज करेंगे तो not an issue वन डेच तो आपको बैक अप मिली जाएगा और बाकि इस तरी चलेट लिए क्योंकि जो होता है से यार वैल्व जो होती है वह 1.5 होता है तो ठीक है और प्राइच की रेंच के हिसाद से मोबाइल जेखा जाए तो काफी ज्यादा प्राइज है इस स्पेसिफिकेसन के हिसाब से आपको 10,000 में इस अच्छे स्पेसिफिकेसन के और द जैसे skin quality के लिए माना जाता है super emlode screen ने camera के लिए माना जाता है तो देखते हैं अब जो market में mobile आएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा इसकी unboxing दिखाऊंगा कि headset कैसा है camera quality क्या है वाकि other चीज़ है मैं आपको unboxing में जो market में आजाएगा तो मैं आपको दिखाऊंगा वाकि वीडियो देखने के लिए सुक्रिया धन्यवाद थैंक यू अगर वीडियो पसंद आए तो like करिएगा और subscribe भी करिएगा subscribe करेंगे तो आपको फायदा होगा कि जितने भी updated model mobile जो आने वाले हैं मैं उनका वीडियो आपको upload करेके दिखाऊंगा thank you so much Jai Hind